Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे types of gear train के बारे में कि आखिर में gear train के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए और अपने दोस्तों के साथ जरूर वीडियो शेयर कीजिए अगर टॉपिक समझ जाते हैं तो कि आखिर में gear train के कितने टाइप है, कितने प्रकार है, ठीक है। तो मुख्य रूप से gear train के यहाँ पे फोर टाइप होते हैं, ठीक है। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको फाइव टाइप बताए हैं gear train के बारे में, ठीक है। क्योंकि जो इसकी चौथी नंबर जो टाइप है Epicyclic gear train, मैंने इसके दो पार्ट करके बताई है। पहला मैंने बताई है Epicyclic gear train, ठीक है, दूसरी क्या बताइए आपको Planetary gear train के बारे में, ठीक है। कहीं कहीं लोग क्या काम करते हैं कि एपिसाइक्लिक में ही Planetary gear train को यहाँ पे आपस में मेसिव कर देते हैं, मिला देते हैं, ठीक है। तो बहुत से स्टूडेंट को समझ में नहीं आती है, ठीक है। इसी कारण मैंने यहाँ पर दोनों को अलग अलग कर दिए, ठीक है। तो हम समझते हैं कि आखिर में जो gear train के फाइव टाइप होते हैं, कौन कौन टाइप होते हैं। तो पहला नंबर पर आती है simple gear train, ठीक है। सेकंड आती है compound gear train, ठीक है। थर्ड आती है reverted gear train, फोर्थ आती है Epicyclic gear train और पांचवी आती है Planetary gear train, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर में gear train क्या होता है, ठीक है। इसके बाद इसके बारे में, इसके टाइप के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे gear train के बारे में थोड़ी सी यहाँ पे एक तरह का डायग्राम मैंने बताई है कि आखिर में gear train क्या है। तो देख सकते हैं अगर इसकी हम डिफिनीशन बोला जाए तो हम कह सकते हैं कि जब भी दो या दो से अधिक गियर आपस में मेसिव होते हैं एक दूसरे का तीत और पावर को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र करते हैं एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट, तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को gear train बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि फर्स्ट नंबर जो देख सकते हैं आपके सामने फिगर नजर आ रही है, इसमें क्या है कि एक तो पहली गियर है, ठीक है। इसको एक तरह का हम लोग क्या बोलेंगे, ड्राइवर गियर बोलेंगे, ठीक है। ये रोटेट करती है तो उसके साथ जो दूसरी वाली जो गियर इंगेज है तीत, तो इसको यहाँ पे रोटेट कराती है, ठीक है। जो बगल वाले गियर को क्या बोलेंगे, तो ड्रिवन गियर बोलेंगे, ठीक है। तो मतलब ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन करेगी ड्राइवर गियर, तो यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन करेगी यहाँ ड्रिवन गियर, ठीक है। तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को हम लोग gear train बोलते हैं। इसमें दो गियर को भी बोल सकते हैं gear train, या तीन गियर को भी यहाँ पे gear train बोल सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन करेगी तो ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन करेगी। ये बीच वाले गियर को एक तरह का आइडियल गियर बोलते हैं, ठीक है, जो यहाँ पे मेन यहाँ ट्रांसफर को, जो मोशन को ट्रांसफर करने का काम करती है, ठीक है। अब बगल वाले यहाँ पे वापस कैसे काम करेगी, रोटेट करेगी, यहाँ पे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन करेगी, ठीक है। तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का हम लोग gear train बोलते हैं, ठीक। अब समझते हैं simple gear train, मतलब gear train का यहाँ पे फर्स्ट टाइप, ठीक है। simple gear train किसको बोलते हैं, देख सकते हैं ये फिगर नजर आ रही है, ठीक है। तो किसको बोलेंगे, देख सकते हैं अगर बोला जाए कि डिफिनीशन, जब एक शाफ्ट पर एक ही गियर फिट होता है और सभी गियर एक समान रहता है तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का simple gear train कहते हैं, ठीक है। देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो नज़र आ रही है आपके सामने simple gear train में, तो यहाँ पे क्या है कि एक ही शाफ्ट है, मतलब एक देख सकते हैं बीच में ये नज़र आ रही है कि क्या शाफ्ट है, ठीक है। तो यहाँ एक ही शाफ्ट पे एक ही गियर फिट होता है और एक दूसरे को यहाँ पे क्या रोटेशन कराते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये गियर, शुरू वाले गियर को क्या बोलते हैं, एक तरह ड्राइवर गियर, बीच वाले गियर को आइडियल गियर और थर्ड वाली जो गियर होती है उसको ड्रीवन गियर बोलते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे क्या होती कि दो को बीच में गियर लगे होते तो उसको भी यहाँ पर आइडियल गियर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या काम करेंगे कि यहाँ पे ऐसे गियर के अरेंजमेंट को जो एक ही शाफ्ट के ऊपर यहाँ फिट रहता है, ठीक है, एक दूसरे को रोटेशन कराता है, देखते हैं कैसे रोटेशन करा रही है, तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को simple gear train बोलते हैं, ठीक है।
तो अब समझते हैं कि आखिर में compound gear train क्या होता है, जो सेकंड टाइप इसकी है, ठीक है। तो compound gear train को हम किसको बोल सकते हैं, देख सकते हैं आपके सामने ये फिगर नजर आ रही है, ठीक है। जब एक शाफ्ट पे एक से ज़्यादा गियर फिट होता है, ठीक है, और एक दूसरे को रोटेशन कराता है और एक जगह से दूसरी जगह पावर को यहाँ पे ट्रांसफ़र करता है, मतलब एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट तक, तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का compound gear train बोलते हैं, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे एक ही शाफ्ट के ऊपर दो गियर यहाँ फिट है और एक दूसरे को यहाँ रोटेशन करा रही है, मतलब एक तरह का पावर को संचालित कर रही है, एक जगह से दूसरे का पावर को यहाँ पे ट्रांसफर कर रही है, ठीक है, एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट। तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का compound gear train कहते हैं, ठीक है। अब समझते हैं इसका थर्ड टाइप, जिसे एक तरह का Reverted gear train बोलते हैं, ठीक है। Reverted gear train किसको बोलेंगे, देख सकते हैं आपके सामने ये फिगर नजर आ रही है, ठीक है। वैसे गियर के अरेंजमेंट को जो पहला इनपुट गियर और अंतिम आउटपुट गियर यहाँ पे सेम एक्सिस पे रोटेट करता है, मतलब कोएक्सियल शाफ्ट पे रोटेट करता है, ठीक है। तो वैसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का Reverted gear train बोलते हैं, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है कि जो इनपुट जो गियर है जिसे एक तरह का ड्राइवर गियर बोलेंगे और लास्ट वाले जो गियर जिसे ड्रिवन गियर बोलेंगे, जो यहाँ पे जो देख सकते हैं दोनों को जो शाफ्ट की जो यहाँ पे एक्सिस है कोएक्सियल है, मतलब एक ही धुरी पे, मतलब एक ही रेखा क्रम में है, ठीक है। इसी कारण इसे एक तरह का Reverted gear train बोलेंगे। देख सकते हैं अब बीच में एक तरह का इसको क्या बोलेंगे, कंपाउंड गियर का उपयोग किया गया है। देख सकते हैं कि आखिर में किस तरह से यहाँ पर ड्राइव गियर रोटेशन कर रहा है और कंपाउंड गियर यहाँ पे दोनों गियर को आपस में रोटेट करा रही है, क्योंकि दोनों का जो यहाँ पे जो शाफ्ट है एक ही है, ठीक है। और लास्ट वाली जो जो ड्रिवन गियर उसको कैसे रोटेट करा रही है, ठीक है। तो वैसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का हम क्या बोलेंगे, Reverted gear train बोलेंगे, ठीक है। अब डिस्कशन करेंगे फोर्थ टाइप, जिसे एक तरह का Epicyclic gear train बोलते हैं, ठीक है। आखिर में Epicyclic gear train किसको बोलेंगे, देख सकते हैं आपके सामने ये फिगर नजर आ रही है, ठीक है। हम इस फिगर के थ्रू समझते हैं कि आखिर में Epicyclic gear train किसको बोलेंगे, ठीक है। Epicyclic gear train वह gear train होती है जिसमें गियर के साथ साथ गियर की आर्म भी रोटेट करती है किसी और गियर के एक्सिस के रिस्पेक्ट में, तब ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का हम लोग Epicyclic gear train बोलते हैं। मतलब कहने का मतलब है कि इसकी बीच वाली जब गियर रोटेट करती है तो इसकी बगल वाली गियर भी रोटेट करेगी और इसके बीच में जो आर्म लगी हुई है ये भी रोटेट करेगी इसके जो बीच वाले गियर के ऊपर चारों ओर। तो देख सकते हैं कैसे रोटेट कर रही है, ठीक है। तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का Epicyclic gear train बोलेंगे, ठीक है। मतलब एक गियर के ऊपर दूसरी गियर रोटेट कर रही है, ठीक है, और उसके साथ आर्म भी रोटेट कर रही है उसके ऊपर में, ठीक है। तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का Epicyclic gear train बोलेंगे, ठीक है। अब डिस्कशन करेंगे इसके फिफ्थ टाइप, जिसे एक तरह का Planetary gear train बोलेंगे, ठीक है। आखिर में Planetary gear train किसको बोलेंगे, देख सकते हैं आपके सामने ये फिगर नजर आ रही है, ठीक है। तो इसके बारे में अगर अगर बोला जाए कि आखिर हम किसको बोलेंगे, तो वैसे गियर के अरेंजमेंट जो एक गियर सेंटर में रहे और दूसरी गियर उसके चारों ओर घूमकर मोशन को ट्रांसफ़र करे, तो वैसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का Planetary gear train बोलेंगे, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है जो बीच वाले जो गियर है उसको एक तरह का सन गियर बोलेंगे, और जो तीन गो गियर के साइड साइड जो लगी हुई जो एक दूसरे के साथ इंगेज है जो बीच वाले गियर के साथ, तो उसको एक तरह का क्या बोलेंगे, एक तरह का प्लेनेट गियर बोलेंगे, ठीक है।
Planetary गियर इसलिए बोलेंगे क्योंकि ये जो बीच वाली है उसको सन बोलेंगे, तो सन की ओर यहाँ पे चारों ओर चक्कर लगाती है ये प्लेनेट गियर, जैसे कि सोलर सिस्टम में लगाती है। तो इसी कारण यहाँ पे इस Planetary gear train में यहाँ पे सन की जो गियर है उसके चारों ओर ये Planetary गियर यहाँ पे चक्कर लगा के यहाँ पे क्या काम करेगी कि रोटेशन करेगी, ठीक है। और यहाँ पे रिंग गियर को भी रोटेशन कराएगी, देख सकते हैं कैसे रोटेशन करा रही है, ठीक है। और इस तरह से मोशन को ट्रांसफर करेगी, फिर जो मोशन को जो ट्रांसफर करती है हाई पावर ट्रांसमिशन करती है, ठीक है। तो ऐसे गियर के अरेंजमेंट को एक तरह का हम लोग Planetary gear train बोलेंगे, ठीक है। पांचों टाइप के बारे में अगर कहीं भी आपको प्रॉब्लम हो रही है समझने में तो मैंने खास तौर पर अलग से स्पेशल टाइप के अलग अलग वीडियो सभी पे बना चुके हैं, ठीक है। आपको डिस्क्रिप्शन का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जरूर जाकर वीडियो को देख सकते हैं और अच्छी तरीके से इसकी वर्किंग और प्रिंसिपल समझ सकते हैं कि इसकी कंस्ट्रक्शन, ठीक है। मुझे आशा है कि आपको टाइप ऑफ gear train के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।